आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि कैसे आप Apne Youtube Channel ko search list में नंबर वन पर ला सकते हैं। जी हाँ, अगर आपके पास भी कोई न्यू यूट्यूब चैनल है या कोई भी न्यू यूट्यूब चैनल आप बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इसमें हम जो तरीका बतलाने वाले हैं वो तरीका बिल्कुल हट कर बिल्कुल आपको नया तरीका बतलाने वाले हैं और बहुत ही आसान तरीका है अपना चैनल सर्च में नंबर वन पर लाने का। तो इसके लिए सिर्फ वीडियो को आपको लास्ट तक देखते रहना है और साथ ही एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर हमेशा कुछ नया कंटेंट देखने को मिलता रहता है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। आज हम आपको दो टिप्स बताएंगे। दोनों टिप्स अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो आपका चैनल सर्च लिस्ट में नंबर वन पर बहुत ही आसानी से और एक वीडियो डालने के बाद ही आपका चैनल सर्च लिस्ट में नंबर वन पर आ जाएगा। तो सबसे पहला टिप्स के लिए आपको जिस भी नाम से अपना चैनल बनाना चाहते हैं या बना लिए हैं उस नाम को आपको यूट्यूब पर सर्च करना होगा। जी हाँ, आप जिस भी नाम से बनाना चाहते हैं यूट्यूब चैनल या बना लिए हैं उसको इस तरह से आपको यूट्यूब में आके सर्च करना है। एंड सर्च करने के बाद अब आपके सामने इस तरह से न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा, देख सकते हैं। एंड इसके बाद आपको दिखाई देगा बगल में जो थ्री डॉट, उस थ्री डॉट पर टैप करके आपको फिल्टर कर लेना है। जी हाँ, आपको करना है फिल्टर। फिल्टर करने के लिए चलिए यहाँ टैप करते हैं। टैप करने के बाद यहाँ आपको फिल्टर वाले ऑप्शन पर टैप करना है। एंड इसके बाद टाइप, टाइप जो है अभी ऑल पर सेलेक्ट है, तो उसको आप चैनल वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट कर लीजिए इस तरह से। एंड इसके बाद कर देना है अप्लाई। अप्लाई करने के बाद इस तरह से आपके सामने अगर उस चैनल का नाम अगर पहले से यूट्यूब में दिखाई दे यहाँ आपको, तो आपको अपना चैनल नेम चेंज कर लेना है। जी हाँ, अगर आप इस तरह से फिल्टर करते हैं तो आप तो अगर उस चैनल का नाम यहाँ देखने को मिलता है तो आप पहले चेंज कर लीजिएगा अपना नाम और इसके बाद फिर से सर्च कीजिएगा। सर्च करने के बाद अगर इस सर्च में यहाँ आपको नहीं आता है उस चैनल का नाम तो ही आपको आगे का स्टेप फॉलो करना है। जी हाँ, तभी जाके आपका चैनल सर्च लिस्ट में नंबर वन पर आएगा। तो चलिए अब हम बतलाते हैं कि अगला स्टेप आपको क्या फॉलो करना है। यह स्टेप कंप्लीट करने के बाद अब आपको उस चैनल पर आपको एक वीडियो अपलोड करना है। जी हाँ, आपको और एक वीडियो अपलोड करना है। तो चलिए हम एक वीडियो अपलोड कर लेते हैं। एंड अपलोड करने के बाद आपको दिखलाते हैं कि कैसे आपको आगे प्रोसेस करना है, क्या-क्या आपको सेटिंग करना है। चलिए हम वीडियो को यहाँ से सेलेक्ट कर लिए एंड इसके बाद इसको हम करते हैं नेक्स्ट। एंड नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने यहाँ एक अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा, तो हम नेक्स्ट कर दिए एंड इसके बाद हम अपलोड पर क्लिक कर दिए। क्लिक करने के बाद यह वीडियो अपलोड हो गया हमारे इस चैनल पर। और अब हमको करना है इसको एडिट। इस वीडियो को एडिट करने के लिए आपको अपना वाई टी स्टूडियो ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ आपको नीचे में वह वीडियो आपको दिखाई देगा, तो उस वीडियो पर आपको टैप करना है। एंड ऊपर में आपको जो पेंसिल वाला आइकन है उस पर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ आपको ऑप्शन आ जाएगा टाइटल, टैग एंड डिस्क्रिप्शन लगाने का सारा ऑप्शन आ जाएगा। तो हम अब बतलाते हैं आपको सिर्फ क्या करना है और क्या ज़रूरी है। तो सबसे ज़रूरी है आपको नीचे जो टैग लगाना है वो टैग लगाने से पहले आपको अपने YouTube चैनल का नाम, जी हाँ, आपको जो भी आपका YouTube चैनल का नाम है वो इस तरह से आपको टैग में लिख देना है सबसे पहले। जी हाँ, आपको सबसे पहले इस तरह से उस YouTube चैनल का नाम आपको टैग में लिख देना है। एंड इसके बाद ही आप कोई दूसरा टैग लगाइएगा। तो इस तरह से आप भी अपने चैनल का नाम टैग में पहले लिख दीजिएगा और आपका यह सेटिंग दोनों कंप्लीट हो गया और तब जाके आपका चैनल सर्च में एक वीडियो डालने के बाद ही नंबर वन पर दिखाई देने लगेगा। तो तो ये था आज का वीडियो। आप लोगों के लिए वीडियो से थोड़ा भी आपको हेल्प हुआ हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर कर दिया, क्योंकि आपको चैनल पर हमेशा कुछ नया कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। तो चलिए, जय हिंद।